हेलो फ्रेंड्स मैं राजीव और आजिक की चैनल इंफर्म आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे धोकला वो भी बेशन के तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं कि धोकला उनाने के लिए फ्रेंड्स हम एक बॉल लेंगे उसमें 1500 ग्राम के असपास बेशन डालेंगे यह हमारा घर का फ्रेश बेशन है और उसमें हम एक चमच चीनी डालेंगे एक चमच हल्दी और नमक टेस्ट के नुशाय डालेंगे इन सब को बॉल में डालेंगे और थोड़ी सी और इसमें थोड़ी थोड़ी पानी डालके इसे अच्छे से मिलाएंगे पानी इसमें इकठा नहीं डालेंगे नहीं तो लंस पर जाएंगे तो हमारा इस पर करका कुछ दो तैयार हुआ विसमें थोड़ी सी पानी डालके हम इसे पतला करेंगे अब हम इसमें थोड़ी सी तेल डालेंगे एक चमच के आसपास तेल डालेंगे इसमें और इसे थोड़ी से मिलाएंगे, और अच्छे से मिलाने के बाद, हमें एक पोट लेंगे, कोई भी या केक पोट, उसमें थोड़ी सी तेल डालके इसका ग्रीसिंग कर लेंगे, आप चाहें तो ब्रस के मदद से या फिर हाथों के साहरे, इसे पूरी तरह से तिल लगा दें, अच्छी तरह से, तक इसमें चिपके नहीं, हमारा ढोकला, अच्छे से मिला देंगे, इसे हम कूकर में पकाएंगे, तो उसके लिए हमने कूकर में, एक गलास के आसपस हमने पानी डाला है, एक से देल गलास के आसपस, और उसमें हम नीचे पोट रख दिया है, एक कोई सा भी या पिया तो एस्टेंड रख सकते हैं, या पोट, तो हम आप बेसन में खाने वाल पाना सोडा ऐड़ करेंगे, यह आधी चमत से थोड़ी सी कम एड़ करेंगे, इसमे, सोडा हम इसी समय डालेंगे फ्रेंट, पहले डालेंगे नहीं से, क्योंकि पहले डालने से अच्छे से अरख और ढोट्री नहीं बनेगा, इसको कूकर में डाल लेगे, पोट में डालके तो उसी समय में डालके इसे कुकर में डालके धक्कन बंद कर देंगे इसे डालके फिर जादा मिलाना नहीं है इसमें अब हम इसे पोट में डालेंगे आपके पास कोई भी इस टैप का बरतन हो के पोट या फिर कुकर का जो पोट होता है उसमें हम डालना है और उसे डालने के बाद कुकर में डालेंगे ध्यान देंगे फ्रेंच हमने इसका सीटी निकाल दिया है हमने लगवग इसे 20 से 35 मेट मेडियम फ्लेम पर पकाया है जाता तेज करके नहीं पका ना फ्रेंट तो देखिए हमारा डोकला कुछ इस परकाल के तयार है दोकला हमारा पका है कि नहीं हम इसे चाकू या चमच की मतदद से इसमें डालके देखेंगे ज़िए इसमें चमच में कुछ भी इसका मेशन या कुछ भी अंदर से लगा हुआ घीला हुआ तो इसका मतलब हमारा नहीं पकाया और बिल्कुछ साफ निकल गया हो यह देखे कुछ भी नहीं लगा हमारे चमच में तो हमारा डोकला तयार है बनके फ्रेंट अब हम इसे चाकू की मतदद से इस से इसे निकालेंगे अगर कर दोखला फ्रेंट्स सूजी का भी बनता है तो सूजी का ढोकला किसी दिन बनाएंगे कि इसे पल्टी करके उपर से ठोकेंगे तो यह देखिए हमारा बेशन का ढोकला बनके तयार है थोड़ी सी अलकी सी लगी है इसमें तो उससे ज़्यादा दिकत नहीं है अब इसे पल्टी करेंगे अब हम इसे चाकू की मदद से काटेंगे आप जिस भी साइज का रखना चाहे उस साइज में आप रख सकते हैं बेशन के ढोकले को फ्रेंट्स आप घर में बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं और यह लगवग फाइनली आधे घंटे में तैयार हो जाता है आपको जैसा साइज पसंद दो आप ढूकले को वैसे अकार दे सकते हैं कि वैसे अब इडली पोर्ट में भी इसे बना सकते हैं जाहे तो लेकिन हमने इसी रूप में बनाया है अब हम इसका चौक तयार करेंगे इसे चौकने के लिए फ्रेंट्स हमने दो से तीन चमज तेल डाला है इसमें एक डब्बूग में डालेंगे और अब हम इसमें थोड़ी सी राई डालेंगे यह लगवक देर चमज के आसपास हैं करेंगे राई डालने के बाद इसमें हम कड़ी पता एड़ करेंगा और इसे ज्यादा जलाना नहीं है अब हम इसमें थोड़ी सी पानी एड़ करेंगे इसमें यहां अब चाहें तो यहां चीनी का भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन हम ने उसी से में डाला है तो यहां पर मुझे पसंद निया चीनी डालना अब चाहें तो डाल सकते हैं इसमें तो अब हम इसमें तरके लगाएंगे चौक तो हमने चौक लगा दिया है आप इस तरह से लगाएंगे तो इसमें बहुत ही ज्यादा टेस्ट आएगा फ्रेंट्स डोकला में और डोकला में राई ऑर कडी कपता से बहुत ही अचहा फ्लेवर आता है कि इसके अप डोकला अ उतना स्वाधिस्ट बनानी सकते हैं है तो हमारा वे तर में का धोकला बनके तयार है इसे तो खालका बनके तो मारा के डोकला बनके तेयार है जै कि आ झाल झाल